मध्य प्रदेश में मौसम में इस वक्त मानसून पूरी तरह से हावी हो गया है। प्रदेश का अधिकांश जिलों में मध्य और भारी बारिश का दौर देखने को मिल रहा है। मध्य प्रदेश में अभी अगले दो से तीन दिनों तक तेज बारिश का दौर जारी रहेगा। प्रदेश के कई संभागों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट और येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने बताया कि प्रदेश में एक द्रोणिका है, जो कि शिवपुरी और सीधी होते हुए अरब सागर की ओर जा रही है, जिसे बंगाल की खाड़ी से नमी मिल रही है। इसके अलावा गुजरात के ऊपर बने एक साइक्लोनिक सिस्टम की वजह से प्रदेश के अधिकांश जिलों में बारिश हो रही है। बता दें कि भोपाल में बारिश की संभावना है। राजधानी भोपाल में एक बार फिर तेज बारिश की संभावना जताई गई है। अनूपपुर और रतलाम में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। प्रदेश में अनेक संभागों के जिलों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट और कई जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि एक जून से अभी तक मध्य प्रदेश में जो बारिश हुई है, उसमें अभी तक नौ फीसदी से ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। भोपाल में एक जून से अब तक हुई बारिश में पाँच फीसदी ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। वहीं मध्य प्रदेश मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में अभी सक्रिय लोकल weather सिस्टम के साथ साथ गुजरात में बने साइक्लोन सिस्टम की वजह से प्रदेश के 25 से ज़्यादा जिलों में बारिश का दौर देखा जा रहा है। अभी अगले दो से तीन दिनों तक मौसम इसी तरह बना रहेगा और बारिश का दौर लगातार जारी रहेगा। बता दें, मध्य प्रदेश मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में पिछले 24 घंटे में जबलपुर, शहडोल, सागर और ग्वालियर चंबल संभाग के जिलों में कई जगहों पर भारी और कई जगहों पर अति भारी बारिश दर्ज की गई है। अनूपपुर, रतलाम, डिंडोरी, बालाघाट और मंडला में भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है और इसके अलावा जबलपुर और नरसिंहपुर में भारी बारिश की चेतावनी है।